हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज फिर से एक बार आपके सामने हाजिर हो गया हूं एक नया टॉपिक लेकर। और दोस्तों आपको टाइटल से पता ही चल चुका होगा कि आज हम किसके बारे में बात करेंगे। आज हम बात करने वाले हैं कि ऐसे कौन से बिजनेसेस हैं जो आप india के अंदर शुरू कर सकते हैं, वो भी बहुत ही कम कैपिटल में। तो दोस्तों इस लिस्ट में कुछ ऐसे बिजनेसेस भी हैं जो कि काफ़ी अनयूजुअल है, लेकिन यकीन मानिए दोस्तों इन बिजनेसेस में भी आपका काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। हो सकता है कि सुनने में बड़े छोटे business लगते हैं, लेकिन इनमें प्रॉफिट काफ़ी दोस्तों आपको तगड़ा हो सकता है। ऐसे ही बिजनेसेस को मैंने अपने लिस्ट में डाला है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसा ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना आपको पसंद है तो इस चैनल को फटाफट कर दीजिए सब्सक्राइब, जिसका नाम है SahiJawab. नीचे दिए गए बेल आइकन को भी क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला जो business है वो है अगरबत्ती का business. तो अब आप कहेंगे कि भैया अगरबत्ती का business ये तो कोई बहुत बड़ा business नहीं है। तो दोस्तों बहुत बड़ा business नहीं है, लेकिन करंटली india के अंदर जितनी भी अगरबत्तियां बन रही हैं या जो मेजर कंपनीज है उनकी अगरबत्तियां फॉरेन के तकरीबन 90 देशों में एक्सपोर्ट होती है और वहां पर बहुत ही बड़े पैमाने पर इसे इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी सारी अगरबत्तियों को जो हिंदुस्तान में बनती है उनको बाहर एरोमा थेरेपी में भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, या जो धूप बत्ती होती है उसको भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। और बाहर के देशों में ये जो हमारे यहाँ पर बनी हुई ऑर्गेनिक या नेचुरल अगरबत्ती है, जिसे हम मसाला अगरबत्ती के नाम से भी जानते हैं, तो ऐसे अगरबत्तियों की बहुत ज़्यादा डिमांड है। और इस business को करने के लिए आपको तकरीबन, अगर आप थोड़े से बड़े स्केल पर करना चाहते हैं तो आपको तकरीबन 4 से 5 लाख रुपए की लागत आएगी। अगर आप हाथों से बनवा रहे हैं तो हो सकता है कि आपको वर्कर्स को थोड़े ज़्यादा पैसे देने पड़े। अगर आप मशीन पे दे रहे हैं उस सारे प्रोडक्शन लाइन को, तो मशीन आपको ज़्यादा आउटपुट दे सकता है। तो मशीन की लागत और बाकी सारी चीज़ें काट कर भी, यानी कि पूरी जो लागत है उसको हम अगर सब्सट्रैक्ट भी कर लें तो उसके बाद भी आप एक अच्छा खासा मुनाफा इस business में कमा सकते हैं, क्योंकि खुद india के अंदर भी इसका बहुत ज़्यादा मार्केट है और इसके लिए कुछ बहुत बढ़िया मार्केटिंग टेक्निक्स की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके लिए काफ़ी हाथों हाथ ये बिक जाती है, क्लाइंट काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं आपको, क्योंकि अगरबत्ती तो खैर ऑलमोस्ट हर कोई इस्तेमाल करता है, तो इसको बेचने में भी बहुत ज़्यादा मुश्किलातें नहीं फेस करनी पड़ती हैं। आप बहुत ही ईजीली इसको बेच सकते हैं और इसीलिए मैंने इसको अपने लिस्ट में जो है वो ऐड कर लिया है, क्योंकि इसको बनाने के लिए बहुत कम पैसा लगता है, यानी कि एक बार अगर आपने कुछ कैपिटल उसमें डाल दिया तो आपको महीनों तक, सालों तक उसकी तरफ देखने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगरबत्ती की टेक्नोलॉजी कुछ ऐसी नहीं है कि समय के साथ उसको बदलना पड़ेगा या कोई हाईटेक मशीनरी और नई वाली लानी पड़ेगी, तो ऐसी कोई बात नहीं है। अगरबत्ती बहुत पहले से ऐसी ही बनती आ रही है और आगे भी ऐसे ही बनेगी। तो खैर इसमें आप ज़्यादा प्रॉफिट जो है वो कमा सकते हैं। अब चलते हैं हमारे अगले business की ओर। तो दोस्तों अगला जो हमारा business है वो है ऑनलाइन बस बुकिंग। तो आज के ज़माने में हिंदुस्तान में करीब-करीब 90% लोग जो हैं वो बस से ट्रैवल करते हैं। तो ये एक बहुत ही बढ़िया आपके लिए प्लेटफॉर्म हो सकता है अगर आपने ऑनलाइन बस बुकिंग की सुविधा लोगों को दे दी। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है रेड बस डॉट इन। तो इन्होंने क्या किया कि सारे रूट पे चलने वाली बसों की इंफॉर्मेशन अपने साइट पे पहले डाल दी, बाद में उसके जो टिकट्स हैं उनको अवेलेबल करा दिया, साथ ही साथ बस के अलग-अलग टाइप्स है, कौन से वक्त पे कौन सी बस चलेगी, लोगों की जो फेवरेट बस ऑपरेटर्स थे उनके साथ उन्होंने टाई अप कर लिया कि भैया हम आपके टिकट जो है वो हमारे साइट के ऊपर बेचेंगे, बशर्ते आप हमें थोड़ा सा कमीशन दे दें। तो बाकी के जो बस ऑपरेटर थे, जो ट्रैवल एजेंसीज थी, उन्होंने ये बात मान ली क्योंकि उनको ये बड़ा ही फ़ायदे का सौदा रहा, क्योंकि डायरेक्टली ऑनलाइन उनके टिकट्स जो हैं वो बिक सकते थे और ज़्यादा तेज़ी से बिक सकते थे। अब लोगों को उनके ऑफिस पर आकर उनकी टिकट लेने की कोई ज़रूरत नहीं थी, लोग ऑनलाइन अपने घरों में बैठ के बस की टिकट करवा सकते थे। और इसी की वजह से ये जो प्लेटफॉर्म है वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल बन जाता है। इसमें आपको इनिशियल जो कैपिटल डालनी पड़ेगी वो तकरीबन कुछ 2 लाख के आसपास डालनी पड़ेगी और आपको इसमें से 10% ग्रोथ आपको ज़रूर देखने को मिलेगी और कुछ 5 से 10 महीने में भी आप इसमें बहुत ज़्यादा बढ़िया ग्रोथ देख सकते हैं, आप प्रॉफिट कमा सकते हैं। और आज की घड़ी में जहां पर लोगों को सब कुछ ऑनलाइन चाहिए होता है, तो ये एक बहुत बढ़िया ऑप्शन आप लोगों के लिए ला रहे हैं। और एक तरीके से आप इसको इस नज़रिए से भी देख सकते हैं कि फ़िलहाल जो बस बुकिंग साइट्स हैं वो बहुत कम हैं, तो अगर आप अपनी भी लॉन्च करते हैं तो यहाँ पर आपको जो मोनोपोली है लोगों की वो तोड़ने में मदद मिलेगी। आपको लोगों के पास कोई और एक ऑप्शन होगा, तो हो सकता है कि पहले इनिशियल फेजेस में आप थोड़ा अपना अगर परसेंटेज कम रखें, अपना मार्जिन कम रखें उसमें, तो हो सकता है कि लोग आपकी तरफ मुड़ने लगे, क्योंकि आप उनको एक बेहतर ऑप्शन दे रहे हैं कि भैया इस साइट से कम पैसे में हम आपकी जो बुकिंग है वो करवा देंगे। तो ऑब्वियस सी बात है कि लोग आपकी तरफ ज़्यादा अट्रैक्ट होंगे। तो ऑनलाइन होने की वजह से इसको बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप 2 लाख के इनिशियल कैपिटल से इसको चालू कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला जो हमारा business है वो है हाउसकीपिंग सर्विसेज। तो दोस्तों, अ, ये जो होटल्स की फेडरेशन है, federation of hotels and restaurants association of India, तो इनके मुताबिक आने वाले समय में, अ, पूरे india के अंदर करीब-करीब 15 मिलियन होटल रूम्स की ज़रूरत पड़ेगी हर एक कैटेगरी में। तो वो, अ, सूट्स हो सकते हैं, सिंगल रूम हो सकती है, डबल रूम हो सकती है, या कोई, अ, बड़ी फैमिली रूम हो सकती है। तो ऑल कैटेगरीज में तकरीबन पंद्रह लाख, पंद्रह मिलियन, माफ कीजिएगा, पंद्रह मिलियन कमरों की ज़रूरत वहां पर पड़ने वाली है। तो जाहिर सी बात है, अगर इतने बड़े-बड़े होटल खुलेंगे तो उनको अपनी रूम्स को क्लीन करने के लिए, रूम में सर्विस देने के लिए बहुत ही ज़्यादा लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। तो होटल्स क्या करते हैं कि कई बार ये जो रूम सर्विस या, अ, और रूम क्लीनिंग वाली जो सर्विसेज हैं, इनके लिए आउटसोर्सिंग करना शुरू कर देती है, किसी को ठेका दे देती है, तो उनके लोग आकर ये सारी चीज़ें मैनेज करते हैं। तो बेसिकली ये business अगर आपको शुरू करना है तो पहली बात तो आपके पास बहुत ही बढ़िया कम्युनिकेशन स्किल्स और मैनेजमेंट स्किल्स का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और एक इनिशियल अगर हम रफली इसका कैपिटल, अ, कैलकुलेट करें, जितने पैसे आपको इसमें डालने पड़ेंगे, तो यही कुछ 3 लाख के आसपास डालने पड़ेंगे। और आप इसमें कैपिटल ग्रोथ जो है, वो जो आपकी प्रॉफिट में ग्रोथ है, वो 20% एनुअली देख सकते हैं। अगर आप एक बड़ी कंपनी एस्टैब्लिश करने में कामयाब हो जाते हैं, अगर आपने, अ, नाम कमा लिया है अपनी मेहनत से, तो हो सकता है कि इससे भी ज़्यादा प्रॉफिट आपको मिले, क्योंकि ज़रूरत इस इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है आने वाले समय में। दोस्तों, अभी के माहौल में सबसे बढ़िया business मैं आपको बताने जा रहा हूं, और वो ये है कि कोरोना रिलेटेड अगर आप सेफ्टी इक्विपमेंट्स बेचने लगे तो उससे बेहतरीन अभी कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि इसकी डिमांड अभी बहुत ज़्यादा है। तो आप ऐसी कोई भी चीज़ बल्क में खरीद सकते हैं, जैसे कि फेस मास्क हो गया, सैनिटाइज़र हो गया, हैंड ग्लोव्स हो गए, साथ ही साथ पीपीई किट्स हो गई। तो ऐसी जो कोरोना से बचाने वाली आपकी जो इक्विपमेंट्स हैं, उनको अगर आप बल्क में खरीदेंगे और बाद में अगर बेचेंगे अपना प्रॉफिट, अ, उसमें डालकर, तो ये एक बहुत ही प्रॉफिटेबल business आपके लिए हो सकता है। हालांकि इसके ऊपर गवर्नमेंट ने कुछ अपने हिसाब से प्राइजेस फिक्स कर दी हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अगर आप बल्क में लेते हैं तो आपको होलसेल का रेट पड़ेगा, और जो गवर्नमेंट ने आपको प्राइजेस तय करके दी हैं उन प्राइजेस में बेचने के बाद भी आप कुछ ना कुछ तो ज़रूर कमा लेंगे। और फिलहाल इस सारी चीज़ों के लिए बहुत ही ज़्यादा मार्केट है, बहुत ज़्यादा डिमांड है, तो ये एक बहुत ही फ़ायदे का सौदा आपके लिए रह सकता है। तो दोस्तों, अगला जो business है वो है शू वॉश कंपनी। तो आपने ये तो सुना होगा कि कपड़ों को धोने के लिए लॉन्ड्री में दिए जाते हैं या कोई ड्राई क्लीनर्स होते हैं उनके पास दिए जाते हैं, लेकिन शू वॉशिंग ये एक अलग इंडस्ट्री india में उभर कर आ रही है।
क्योंकि अब india में भी लोगों के शौक ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो कई लोग काफ़ी महंगे-महंगे तरीके के जूते पहनते हैं, दो चार जोड़े वो रखते हैं। कई-कई जो बड़े-बड़े लोग होते हैं उनके पास पूरे रैक भरकर शूज़ होते हैं। तो उनके मेंटेनेंस के लिए, उनको क्लीन रखने के लिए एक प्रोफेशनली ये अलग शू वॉशिंग कंपनीज का इजाद किया जा रहा है, जहां पर कुछ केमिकल्स को इस्तेमाल करके जो लोगों के जूते हैं उनको चमकाया जाता है, बिल्कुल नए जैसा बना के उनको वापस दे दिया जाता है। तो खैर ये जो इंडस्ट्री है ये तो अभी शेप ले रही है, लेकिन आने वाले समय में इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। खासकर जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है, यहाँ पर इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे शोज़ के लिए इस तरीके के जूते जो है वो इस्तेमाल किए जाते हैं, उनको मेंटेन किया जाता है। साथ ही साथ अगर कोई बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ हैं तो उनके पर्सनल कलेक्शन में भी बहुत सारे जूते होते हैं, तो उनको भी उन्हें मेंटेन रखना पड़ता है। तो अगर आपको किसी ऐसे कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट मिल गया या किसी आदमी ने आपके साथ ऐसे तरीके का कॉन्ट्रैक्ट कर दिया कि हमारे महीने में कुछ इतने सारे जूते आएंगे जिनको आपको ठीक करवाना है या उनको चमकाना है और हमारे पास वापस भेज देना है, तो इस तरीके के अगर आपको कॉन्ट्रैक्ट्स मिलने लगे तो इससे भी बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आप गेन कर सकते हैं। और इसमें बहुत ज़्यादा investment नहीं लगती है, क्योंकि ये सब कुछ केमिकल बेस्ड होता है। जैसे ड्राई क्लीनिंग के वक्त जिन केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है, वैसे ही शू वॉशिंग के लिए अलग से केमिकल्स आते हैं। अगर उनकी समझ आपको है तो आप उनका इस्तेमाल करके इसको प्रॉफिटेबल business बना सकते हैं। इसमें दो से तीन लाख की आपको इनिशियल कॉस्ट आएगी, लेकिन एक बार अगर आप उसमें इन्वेस्ट कर लेते हैं तो आगे चलकर आप अपना business और बड़ा ज़रूर कर सकते हैं। अगला हमारा business है दोस्तों प्रॉपर्टी मैनेजमेंट। हालांकि ये business बहुत पहले से यहाँ पर रह चुका है। तो दोस्तों प्रॉपर्टी मैनेजमेंट में आप लोगों को वो सारी सुविधाएं दे सकते हैं, जैसे कि डॉक्यूमेंटेशन हो गया, अगर कोई नया घर खरीद रहे हैं तो उसकी स्टैम्प ड्यूटी, उसके पेपर्स, या अगर आप किसी अपने घर को रेंट पे दे रहे हैं तो उसके लिए जो एग्रीमेंट्स लगते हैं वैसे वाले एग्रीमेंट्स, या कोई सरकारी दस्तावेज आपको बनवाने हैं तो उसके लिए जो सर्विसेज लगती है वो आप दे सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपके कनेक्शन बहुत बढ़िया होने चाहिए, सरकार में भी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कनेक्शंस, क्योंकि कुछ बंधे हुए अगर आपके पास लोग हों तो आप अपने काम जो है वो बहुत तेज़ तरीके से निकलवा सकते हैं और आपकी कस्टमर्स को ये सारे दस्तावेज उतने ही तेज़ी से आप दे सकते हैं। यानी कि कस्टमर का ये जो सारा हासिल है, उनकी जो माथा पच्ची है, जो उनको सर फोड़ना पड़ता है कि इस दफ्तर जाओ फिर उस दफ्तर जाओ, इसको इतने पैसे दो, उसको उतने पैसे दो, इससे साइन करा के लाओ, तो ये सारी जो झंझट है आप वो कस्टमर के लिए एलिमिनेट कर रहे हैं। तो इसमें बहुत बढ़िया प्रॉफिट आपको हो सकता है, बशर्ते आपके कनेक्शंस बहुत बढ़िया हो। और इसके लिए ज़्यादा आपको कोई करने की ज़रूरत नहीं है investment. आपके पास एक छोटा सा ऑफिस हो बहुत है, एक इनिशियली 2 से 3 लाख की अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर दें और लोगों को माउथ पब्लिसिटी से भी अगर ये पता चल जाए कि ये आदमी सरकारी काम बहुत बेहतरीन तरीके से करवा लेता है, सारे काम निकलवा लेता है, तो लोगों की लाइन लग जाएगी आपके पास। क्योंकि लोगों को ये सब कुछ इस दफ्तर से उस दफ्तर जाओ, इससे साइन लेके आओ, उससे स्टैंप लेके आओ, ये सब कुछ झंझट आज के ज़माने में लोगों को नहीं चाहिए। तो अगर उनके लिए कोई एक बंदा ये सब कुछ चीज़ें करवा के दे रहा है, तो वो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा सहूलियत हो जाती है। और इस business में आप यकीन नहीं मानेंगे, लेकिन 50% तक आप प्रॉफिट में ग्रोथ दे सकते हैं एनुअली। अगर आप बहुत ज़्यादा फेमस हो जाए, यानी कि बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स आप बना ले, बहुत ज़्यादा लोग आपके पास आने लगे, तो ये जो परसेंटेज है ये इससे भी ऊपर जा सकता है। बशर्ते आपको ये काम कैसे करने हैं, किसकी साइन लगनी चाहिए इसमें, किसका ठप्पा इसमें लगना चाहिए, ये सारी बातें आपको मालूम होनी चाहिए। बस इतनी सी इसमें क्वालिटी रिक्वायर्ड है। दोस्तों, अगला जो हमारा business है वो है अल्ट्रा शॉर्ट टेम्पिंग सर्विसेज। तो अल्ट्रा शॉर्ट टेम्पिंग सर्विसेज मतलब क्या कि कई ऐसी छोटी-मोटी कंपनियां होती है जिनको टेम्परेरीली मैन पावर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। जनरली जो इवेंट मैनेजमेंट कंपनियां होती है उनमें इसकी डिमांड जो है वो बहुत हाई रहती है, क्योंकि उनको मैन पावर बहुत ज़्यादा रहती है कि अगर कोई बड़ा सा इवेंट वो अगर ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो वहाँ पर मैनेजमेंट के लिए बहुत सारे लोग लगते हैं। तो कुछ लोग, कुछ ठेकेदार ऐसे होते हैं जो उनको मैन पावर मुहैया करा देते हैं और उसके बदले में वो अपना शेयर ले लेते हैं या अपना कमीशन ले लेते हैं और जो उनके वर्कर्स हैं उनको भी देते हैं और खुद भी कमा लेते हैं। तो इसकी जो डिमांड है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, क्योंकि इवेंट मैनेजमेंट कंपनियां जो है वो बड़ी-बड़ी होती जा रही है, उनके इवेंट बड़े-बड़े होते जा रहे हैं, तो उतनी ही ज़्यादा मैन पावर भी उनको लगने लगी है। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल business आपके लिए हो सकता है। और ऐसा कहा जाता है कि इस business में आपको बहुत ही कम वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, कुछ 1 लाख के करीब भी अगर आप इन्वेस्टमेंट कर दें तो भी आपके लिए बहुत हो जाएगा। दोस्तों, अगला जो हमारा प्रोफेशन या business है वो india में बहुत बड़ा बन चुका है अब। और जैसा कि मैंने पिछले पॉइंट में कहा इवेंट मैनेजमेंट, तो इवेंट मैनेजमेंट एक बहुत ही बड़ी इंडस्ट्री अब india में बन चुकी है। एक प्रोडक्ट की लॉन्च हो गया या किसी कंपनी का कॉर्पोरेट मीटिंग हो गया, किसी की शादी हो गई, किसी बड़ी कंपनी की गाड़ी लॉन्च करना हो गया, कोई अवार्ड फंक्शन हो गया, ऐसे तमाम चीज़ों में इवेंट मैनेजमेंट कंपनियां बहुत बड़े पैमाने पर काम करने लगी हैं। और क्योंकि आजकल होस्ट को हर एक डिटेल के ऊपर ध्यान देने के लिए वक्त नहीं रहता है, तो यहाँ पर ये इवेंट मैनेजमेंट कंपनियां इनकी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। उनकी जो एक्सपर्टीज़ है वो उसमें डालते हैं, सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मैनेज किया जाता है, हर छोटे-छोटे डिटेल की तरफ ध्यान दिया जाता है, जिसे हम कहते हैं अटेंशन टू डिटेल्स। तो ये सब कुछ ये इवेंट मैनेजमेंट कंपनी संभालती है। आपके केटरिंग से लेकर आपके फ्लावर अरेंजमेंट तक सारे अरेंजमेंट ये जो इवेंट मैनेजमेंट कंपनी है वो कर सकती है। कस्टमर को कोई उसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कस्टमर बस उनको पैसा थमा देता है और सारी झंझटें भूल जाता है। तो आज के ज़माने में इनको बहुत ही ज़्यादा डिमांड है। तो अगर आप इस business में घुसे तो हो सकता है कि आपको पहले थोड़ी ज़्यादा इसमें investment करनी पड़े, तकरीबन 4 लाख के करीब तो आपको investment इसमें करनी पड़ेगी। लेकिन जैसे ही आप उसमें थोड़ा सा नाम बना लेंगे तो आपका ये business बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट में जा सकता है, क्योंकि इनके <laughs> इन कंपनीज के जो मार्जिन है वो बहुत ह्यूज होते हैं, क्योंकि उनके द्वारा ये कहा जाता है कि हमें हर एक को पैसा देना है, जो लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं उस हर एक आदमी को हमें पैसा देना है और साथ ही साथ हमें भी कमाना है। तो आज के ज़माने में इवेंट मैनेजमेंट कंपनियाँ जो है वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में चल रही है। तो आगे चलकर आप इवेंट मैनेजमेंट के बारे में ज़रूर सोच सकते हैं। हालाँकि इवेंट मैनेजमेंट में भी आपको कॉन्टैक्ट्स की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। आपको हर तरीके के हर तरीके के काम करने वाले आदमियों से कॉन्टैक्ट्स बना के रखने पड़ेंगे। कुछ ऐसे लोग आपको बांध कर रखने पड़ेंगे जो कि आपके साथ सालों साल काम कर सके, जिनको आपका वर्किंग पैटर्न पता हो, तो उनके साथ पार्टनरशिप करके या ऐसे लोग आप आपके साथ रखकर इस business को ज़्यादा बेहतर तरीके से चला सकते हैं। तो इनिशियली हो सकता है कि आपको थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़े ऐसे कॉन्टैक्ट्स बनाने में, ऐसे लोग फाइंड आउट करने के लिए जो कि ज़्यादा क्रिएटिवली काम कर सकते हैं, जो कि कस्टमर की नीड के मुताबिक अपने काम के तरीके को ढाल सकते हैं और नई-नई चीज़ें उनको ज़्यादा से ज़्यादा कम दाम में दे सकें। तो ऐसे लोगों का आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है अगर आप इवेंट मैनेजमेंट कंपनी में घुसना चाहते हैं या अपनी खुद की शुरू करना चाहते हैं तो। अगला एक बहुत ही डिफरेंट टाइप ऑफ business है और वो है प्री रिक्रूटमेंट असेसमेंट। तो प्री रिक्रूटमेंट असेसमेंट में होता यह है कि ये एक तरीके से एजेंट ही होते हैं या रिक्रूटमेंट कंपनीज जिसे हम कहते हैं। तो ये रिक्रूटमेंट कंपनीज क्या करती है कि जिस कंपनी में मैन पावर की ज़रूरत है, जहाँ पर रिक्रूटमेंट्स निकली है, उनसे ये कांटेक्ट करते हैं, उनको ये पूछते हैं कि आपको कौन से एजुकेशनल बैकग्राउंड वाले कैंडिडेट्स चाहिए, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या है, या आपकी कोई स्पेशल टेस्ट है जो आप कंडक्ट करवाना चाहते हैं किसी को भी इंटरव्यू पर बुलाने से पहले। तो ये सब कुछ वो उनसे पूछ लेते हैं, हालाँकि इसका कमीशन भी वो लेते हैं। तो उन कंपनीज के लिए ये लोग अ, किसी को भी चूज करने से पहले जो टेस्ट किसी भी कैंडिडेट को देना पड़ता है, तो वो टेस्ट ये लोग डिज़ाइन करते हैं उस कंपनी के रिक्वायरमेंट के मुताबिक, और वो टेस्ट जो है वो ऑनलाइन सारे कैंडिडेट्स को वो अ, उसका एक्सेस दे देते हैं और उसके हिसाब से कौन सा कैंडिडेट बेहतर परफॉर्म कर रहा है ये असेस करते हैं। फिर उन कैंडिडेट्स के सारे रेज्यूमेज उनसे मंगवा लेते हैं और ये जो सारे रेज्यूमेज होते हैं वो कंपनी के पास भिजवा दिए जाते हैं। फिर कंपनी इनको बताती है कि कौन से कैंडिडेट्स को हमें रखना है, कौन से कैंडिडेट्स को हम आगे लेके जाना चाहते हैं। तो उसके हिसाब से ये जो कंपनीज है वो सब कुछ कोऑर्डिनेट करती है, यानी कि जो पोटेंशियल उनके कैंडिडेट्स हैं उन तक पहुंचना, उनको इस कंपनी तक पहुंचना, उनके रेज्यूमेज को पहुंचाना, उनसे ये जो टेस्ट है वो कंडक्ट करवाना, उनकी जो सारी असेसमेंट है वो करना और कंपनी को सारे जो डाटाज हैं वो प्रोवाइड करना और एक अच्छा कैंडिडेट उनके लिए ढूंढ कर देना, ये इनके काम होते हैं। और इसमें हालाँकि आपको थोड़ा बहुत कैपिटल जो है वो डालना पड़ेगा, आपको एक 4 लाख के करीब इसमें पैसा डालना पड़ेगा, क्योंकि इसके लिए आपका एक प्रॉपर ऑफिस होना चाहिए, आपके पास थोड़ा बहुत स्टाफ होने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और एक रेपुटेशन का भी मामला हो जाता है। तो अगर किसी रिक्रूटमेंट कंपनी का रेपुटेशन ज़्यादा अच्छा है तो कोई भी बड़ी वाली कंपनी ऑब्वियसली उनके पास जाएगी कि हमारे लिए बेहतर कैंडिडेट्स आप ढूंढ के दे सकते हैं तो दे दीजिए। तो इसकी वजह से थोड़ा इनिशियली वैसे तो हर एक business में स्ट्रगल करना ही पड़ता है, लेकिन यहाँ पर भी करना पड़ेगा आपको। दोस्तों अगला जो business Idea है वो आर्टिस्ट लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया है। अगर आप अपने आर्ट को आपके business में तब्दील करना चाहते हैं तो कस्टम मेड गिफ्ट्स, ये एक इंडस्ट्री भारत में बहुत ज़्यादा फल फूल रही है। तो आज के ज़माने में लोगों को ट्रेडिशनली कोई चीज़ उठाकर किसी को गिफ्ट देने में उतना मज़ा नहीं आता है। तो आज के ज़माने में कस्टमाइज गिफ्ट के लिए बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ गई है। जैसे कि उस पर्टिकुलर आदमी के लिए लिखा हुआ कोई संदेश होता है जो कि एक गिफ्टिंग कार्ड के ऊपर छाप दिया जाता है। कस्टम मेड टी शर्ट्स होते हैं जिसके ऊपर उस आदमी का फोटो लगा हुआ रहता है, या तो कस्टम मेड मग होते हैं, इसी के साथ साथ कस्टम मेड ज्वेलरी भी होती है। तो ऐसे कई सारे ऑप्शंस इसमें ओपन रहते हैं। हैंड पेंटेड भी कोई चीज़ें गिफ्ट की जाती है, जैसे कि हैंड पेंटेड टी शर्ट्स हो गए, हैंड पेंटेड बैग्स हो गए, हैंड पेंटेड वॉलेट्स होते हैं। तो ऐसी चीज़ें भी लोग अभी देना बहुत पसंद करते हैं। तो अगर आप आर्टिस्ट हैं तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया एक business वेंचर हो सकता है कि आप अपनी आर्ट को अपने business में ढाल लें और लोगों के लिए कस्टमाइज गिफ्ट बनवा कर दे दें। जो स्केच आर्टिस्ट है उनके लिए भी बहुत बढ़िया ये अपॉर्चुनिटी हो सकती है, क्योंकि आजकल के ज़माने में लोगों को लोगों के पोर्ट्रेट बनवाकर उनको गिफ्ट करना बहुत बढ़िया लगता है। तो ये भी एक बहुत बढ़िया ज़रिया हो सकता है कमाई का और इसमें बहुत ज़्यादा आपको investment करने की भी ज़रूरत नहीं है। इनिशियल कुछ 1 लाख के करीब आप इसमें अगर investment कर दें और बेहतर तरीके से उसको प्रमोट कर दें तो आपको फिर नो लुकिंग बैक, आपके लिए बहुत ज़्यादा डिमांड हो सकती है अगर आपकी क्राफ्ट बहुत बढ़िया है, लोगों को पसंद आती है। और अगर आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल इसको प्रमोट करने के लिए बेहतरीन तरीके से करते हैं तो आपको बहुत बढ़िया तरीके से डील्स मिल सकती हैं या कॉन्ट्रैक्ट मिल सकते हैं, क्लाइंट आपके पास आ सकते हैं। और क्योंकि ये कस्टम मेड होता है या हैंड पेंटेड होता है तो इसके लिए आप ज़्यादा पैसा भी मांग सकते हैं, क्योंकि ये कोई मशीन मेड चीज़ नहीं है, किसी के लिए स्पेशली बनाई गई चीज़ है जो कि हैंड पेंटेड है। तो इसके लिए आप आपके क्राफ्ट के भी ज़्यादा पैसे उनसे मांग सकते हैं और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में इसमें चल सकते हैं।
दोस्तों, अगला जो business आइडिया है वो है ऑनलाइन एड सर्विसेज। तो आज के ज़माने में कई ऐसी आईटी कंपनियां हैं या कई ऐसे नए जो प्रोड्यूसर्स हैं वो सामने आए हैं, तो उनको एक ऐसे स्पेस की ज़रूरत है ऑनलाइन मार्केट में जहां पर वो अपने प्रोडक्ट को शो कर सकते हैं, उसके डिटेल्स लोगों तक पहुंचा सकते हैं और एक टारगेटेड ऑडियंस तक अपनी प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन भेज सकते हैं। तो अगर आप ऑनलाइन एड सर्विसेज में हैं तो क्लाइंट आपके पास आएंगे, उनका प्रोडक्ट क्या है वो आपको समझाया जाएगा, तो वो कहेंगे कि हमारा टारगेट ऑडियंस जो है वो ये है, इन लोगों तक हमें हमारा प्रोडक्ट पहुंचाना है, हमारे प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन पहुंचानी है। तो अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि इस ऐड को कौन से कौन से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे या कौन से कौन से साइट्स पर इसको पहुंचाना है। तो हमारी एक जो ऐड पूरी कैंपेन है उसको आप डिज़ाइन करके दें और ऑनलाइन हमारी ऐड करें, तो उसके बदले में हम आपको पैसे देंगे। तो इस तरीके की सर्विसेज अभी काफ़ी फल फूल रही हैं और इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आपके पास अगर एक ऑफिस स्पेस हो, कुछ बेहतरीन आपको आईटी का नॉलेज हो, सोशल मीडिया का नॉलेज हो, तो आप इसके अंदर बहुत ज़्यादा एक्सेल कर सकते हैं। कुछ तीन लाख तक अगर आपने इसमें इन्वेस्टमेंट कर दी तो आप एक डिसेंट साइज़ की कंपनी फॉर्म कर सकते हैं और आपके क्लाइंट्स को भी अट्रैक्ट कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको काफ़ी सारी ग्रोथ भी देखने को मिलेगी क्योंकि ये जो इंडस्ट्री है वो फ़िलहाल बूम पर चल रही है। तो दोस्तों, आज हमने जाने कुछ ऐसे बिजनेस आइडियाज़ जिनके अंदर आप थोड़ा सा कैपिटल डालकर भी, थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट डाल करके भी एक बड़ा business खड़ा कर सकते हैं, अपने आप को अपने पैरों पर खड़ा कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो काम की लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अगर आपके इर्द गिर्द कोई ऐसा ही आदमी खुद का business शुरू करने की सोच रहा है तो इस वीडियो को उस तक ज़रूर पहुंचा दें।